बहुत सारे लोग कमेंट करके पूछ रहे थे कि हम लोग जो सेकेंड येर का रेजटेशन को कम्पलीट कर लिये हैं अब हमारा सिलेवस क्या होंगे हमें WBA का क्लास फिर से करने पड़ेंगे PCP क्लास फिर से होंगे क्या क्या चीज होंगे इसी के वीसे में हम लोग आज इस व को वैलकम करते हैं वैलकम टू आवर डीसेश क्लास हमारे डीसेश क्लास में आप सभी का स्वागत है यहां जो हम बात करने वाले डिप्लोमा इन इल्मेंटरी एडिकर से कर रहे हैं उनके लिए आज बहुत ही खास इंफ्रोमेशन लाए हैं आप लोगों को डिमार्ड के अन यहां ग्लास बतानेंес को बातों को लेकर हम लोग इस में बीडियो में बताते हैं पूरा विडियो जरूर देखेगा विडियो पसल लेके तो लाइक जरूर करते हुए पर पहले PCP के बारे में हम लोग चर्चा करने तो यहां पर देख पार अधियन केंद पर बैक्तिगत संपर कारेश करम PCP तो यहां पर PCP कलास को लेकर यहां पर ज़ो है बहुत जल्द आपको हमारी website के मैंदम से आपके अधियन केंद के बारे में जनकरी प्राप्त होगी दिनों के PCP कच्छाओं में हिस्सा लेना अनिवार PCP कच्छाओं में होंगे तो यहां पर आप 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 आपको पंद्रों दिवसी क्लास को किये थे उसी परकार के सेकेंड यहर में अभी आपको PCP क्लास को करने होंगे यहां पसाब सब लिखें में मुक्तेवन दुरस सिच्छा परानली में बैक्तिकर संपरकारिजकरम PCP का विसेस उद्देश एक दुरस सिच्छाथी के रूप में आपकी साहिता करना है और अध्यन के द्वारा आपके सामने आने वाली समिशाओं का समाधार करना PCP के माइद्धम से आपको समकच बैक्तियों के समों के साथ अनुसिच्छ को विसेसग्यों से विचार विमस करने का उसर पराप्त होगा आप समझ पाएंगे कि सिच्छन के वज़ाए संपरक सब्द के परियोग से प्रारम्भिक कछा सिच्छन तथा PCP के माइद्धम अभव साजा कर सकते हैं, अपनी पढ़ाय की गतिविधियों में आने वाले बदाओं को दूर कर सकते हैं, आमने सामने का परस्पर बिचार बिमस कच्छा में तथा कच्छा के बाहर दोनों जगह होता है, यदि पी PCP के लिए कोई बिसेस अंक नहीं दिये गिये हैं, परन्तु इसे बहुत मत्व दिया गया है, इन सत्रों में उपस्तित आविसक आपको कम से कम 75% का क्लास आपको करना अनिवायर है, तो आपने यहां पर पुरा का पुरा चीज़ देखे कि होना अनिवायर है, बिना इसमें जो है, बिना PCP के क्लास का साफ साफ जो आपको बता से कलास होते हैं, जो कि फर्स्ट एयर में भी बालो दिवस्य होते हैं, तो यहां पर लिखे हुए बारो दिवस्य काईज क्रम, अधारित, गतिविधी, डबलू भी है, पर्थम वर्स और डितिवर्स, पर्तेक वर्स के लिए 4-4 क्रेडिट आपको 100 मार्स, कुल 24 दिनों की क दूसरा हंडिट मार्स के होंगे, यानि की फर्स्ट एयर में, फर्स्ट समेस्टर, फर्स्ट वर्स में, जो हंडिट मार्स के होंगे, और फर्स्ट एयर में, फर्स्ट एयर में बारो क्लास होंगे, यानि की टोटल जो आपको 24 क्लास करने, चोवीस क्लास को आपको 100% उपस् इसमें भी 100% उपस्तिती अनिवायर है और पर्थम कारचला आधारित मुल्यांकन WBA पर्थम वाट्स के लिए 4 क्रेडिट और 100 अंक्प और दित्ती कारचला आधारित मुल्यांकन WBA 2 सेकेंड यर के लिए भी 4 क्रेडिट और 100 मार्क्स आपको मिलेंगे तो इस पर कारचला कभी कलास आपको करने अनिवायर है यहाँ पर इसके साथ यह भी लिखे कि यह कार्च करम में आपको भी से सग्यो समकच्च समुहों तथा अनि लोगों से समकच्च परतेच रूप से परसपर विचार भीमस करने का अवसर प्राप्त होगा यह कार्च سाला एक सिच्छक के रूप में आपके कार्च से सम्बंदित आपके विचारों के आदान परदार मुद्दो को सामने लाने विशर समस्याओं पर विचार भीमस के लिए भी एक मन्चित परदान करनी है यह कण्षाला आपको कोशल प्राप्त करने तथा उनका अभ्यास करने विमाद के विसप्रार से औलोगना में कछाओं में सित्छन तथा परवन्धंक से संबंदित मामलों में आपकी मदद करे गी यह काड़चला अध्यन के अंद पर आहुजित किया जाएंगे तो आपने देखें कि आपको किस परकार से आपको करने है यहाँ पर लिखें हुए साब साप लिख देगे काड़चला अधारित गतिविदी WBA में दो वर्सों में दो सो चालिस घंटे यानि दो सो चालिस आवर का आपको इसमें मिलेंगे उसी पर आठ क्रेडिट और दो सो मार्ग्स का आपको सामिलोंगे अब आप देहें पीटी के कलास पीटी क्या होता है इसके बिसे में पीटी के लिए आपको आठ क्रेडिट आपको दिये जाएंगे और इसके साथ इसाथ जो है आपको दो सो अंक आपको मिलेंगे इस जिसको खास ख्यार रखिया आईए इसके विसे में भी पीटी के भी कलास के बारे में समझते हैं डियलेट कर्च करम का परमुक उस देश सिच्छन ब्यवसाई के परती आप में सही दिर्ष्टी कोन का विकास करना तथा सिच्छन अभ्यास पीटी के मैद्यम से अधिकतम अस्थर तक सिच्छन कोसल पराप्त करने में समकच बनना और पीटी के मुखे तत्व नेमना अनुसार है नमबर पहला उत्तम पाठ योजनाई लिखने की तकनिके जानना यानि कि आप किस परकार से अच्छे से अच्छे तरीका से आप पाठ योजना आप लिख सकते हैं तथा योजनाओं के साथ परभावपून धंग से पाठ पढ़ाने का कोसल सिखना मतलब किस परकार से आप बच्चों को पढ़ाईएगा ताकि कितनों भी अगर खराब से खराब अगर चैप्टर है कितनों से बोरिंग से बोरिंग चैप्टर है तो बच्चों को इस तरह साब पढ़ाईए कि बच्चों जो है बहुत ही अच्छा से इंट्रेस्टेट लेने लगे इसके साथ साथ यह भी डिखें कि वास्ता में सिच्छन अधिगम परक्रिया के अत्यनत महत्पुन तत्व माने गिये और इन दोनों में परवीन होकर इनकी भली भाती परियोग करने से निश्चित रूप से आप एक सफल सिच्छक बन पाएंगे सिच्छन अभ्यास को सिच्छन बैवसाई के आधार सिला के रूप में माना जाता है क्योंकि यह आप जैसे सिच्छक परिचार्थियों को सिच्छन कोसर प्राप्त करने उनमें सुधार करने तथा इनमें परविन्ता प्रविन्ता प्राप्त करने के आउसर परदान करता है चोटल जो 40 अभियास पार्ट आपको त्यार करने है यहाँ पर साप साप जो लिख दे हैं 40 अभियास पार्ट आपको इसमें रेडि करने हैं इसके बाद लिखें कि यह गतिविधी आपके काईज अस्थल अस्कूल में की जाएगी जहां आप पढ़ा रहे हैं इसके लिए 8 क् के गंटे रखेगी हैं पर तपरचारी जो कि आफके मांग दर्शन होंगे वैथ Okay शायता से मुल्यग कराएं沟 से सबक्रार्वार्वा एक हमारी अब पर आप ने देखेए कि कि आपका पर पीटि का स्कूल में होने वाले कियां पर लिखे priced संट्र पर आपका नहीं होंगे बलकि जहां पर जिस इसकूल में आप पढ़ाते हैं उसी इसकूल में होंगे अर। आपका जो वहां का principle होंगे वो परिंसफेल आप सभी का teachers का marks को, marks को अप्लोड Reality को जानेंगे और वो जो प्रिंस्पल जो है वहाँ पर यानि की जो प्रिंस्पल जिस स्कूल का प्रिंस्पल वहाँ जो भी स्टेडी सेंटर होगा जिसमें आप सभी का नाम अंकरन है एडविशन लिए हैं जिस स्टेडी सेंटर पर वहाँ पर ले जाके submit करेंगे फिर study center का काम है कि study center वाले school पर जाएंगे और सही से verified करेंगे यदि आपका जो numbers जो भी provide किये अगर सथे रूप से पाया गया तो जो एनाइस का official website वहाँ पर marks को upload कर दिये जाएंगे अगर किसी परकार का truth अगर मिले तो आपको जो cancel कर दिये जाएंगे तो यहाँ पर आप सबी देख लिए कि आपको किस परकार से कैसे करके जो है आपको WBA का class PT का class किस परकार से करने अब थोड़ी से हम लोग first semester के result के बारे में भी हम लोग जान लेते हैं कि बहुत सारे जो comment आ रहे हैं थे कि first semester का जो है result जो है कब गोसित किये जाएंगे तो चलिए आपको बताते हैं और उसके बाद पूरा का पूरा complete आपको बात रखते हैं आप यहाँ पर देख पारें एक्जामनेशन को गोसित करने के लिए यहाँ पर देख पारें परिनाम की परकरिया तथा घोसना यहाँ पर लिखे हैं साफ साफ लिखें मुल्यांकन विभाग NIS मुख्याले परिच्छा की अंतिम तिती से 45 दिन के भीतर भीतर परिनाम की परकरिया तथा घोसना के लिए सभी आविसक परबंद करेगा परिनाम क से घोसना की जाएगी तथा यह एकर भार जो एक्जामिनशन जो है आप सबीका एक्जामिनेशन जो 501 का बात कहते तो 31 माइं को कम्पलीट हुए थे तो एक एक जून को और पान सो दो का बात कहते हैं तो दो जून को complete हुए थे इस तरह से करके तीनों का तीनों examination जो है आपका तीनों का तीनों examination complete हुए थे लेकिन इसके साथ इसाथ जैसे दो जून से आप यहाँ पर जोडने है 45 जो है डेस यहाँ पर लेकिन कुछ दिन पहले एक निउज आये थे अब जो है तीन महीना बाद यांगि की 90-day को यानि spirit के बाद रिजल्ट को प्रॉइट किये जाएंगे यानि 90-day को मतलब कहने यह होते की तीन महीना बाद यहां पर हुआँ एसा क्यों कि बहुत सारे जो है निए यहाँ पर सिच्छा के एक्जामनेशन दिये थे जिसके लिए कोपी को जो है चेक कर पाना बहुत ही ज्यादा मुसिबत का सामना करना पड़ रहे थे जिसके कारण और 45 डेज को बढ़ा कर उसको 90 दिन के कर दिया गे ऐसी ओपीस से अगर देखा जाए तो यह नाइस ने पहले अपने जो बैवसाइट पर पीडियेप के माइनदम से बता दिये गिये थे कि आपको 45 दिन के भीतर आपको किसी भी हालत में आपको रिजल प्रभाइट किया जाएंगे लेकिन आपको 90 दिन लगेंगे यानि सिप्टमबर महिना तक आपको जो है बैवसाइट में आपको अ लिंक मौझूद नहीं है लेकिन जब रिजल आ जाएंगे तब आपको लिंक वहाँ पर दिखने लगे तो एक नजल हम लोग ऑफिसेली बैवसाइट पर भी ध्यान दे देते हैं आपको एक लिंक आएंगे जब आपका रिजल आ जाएंगे तो यहां पर साब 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 501, 50 502, 503 का रिजल आप यहां से चेक कर सकते हैं या ऐसे लिखे रहेंगे फॉस्ट एक्जामनेशन का रिजल या फॉस्ट सेमेस्टर का यहां पर रिजल लिखे रहेंगे इसके साथ इसाथ टीचर सेक्शन में भी आप जाकर अपना रिजल को यहां पर देख पाएंगे जब आपका रिजल टाएंगे तो बहुत जल्द ही आपका रिजल टाएंगे सेप्टेंबर महेना या सेप्टेंबर महेना से पहले पहले आपके पास रिजल टाएंगे यहां पर इस वीडियो में आपको हम पुरा का पूरा कम्पलीट बत बात बता दिये कि सेकेंड येर में क्य क्या क्या चीज करने सेकेंड यर में क्या कौन कौन सी फाइल आपको बनाने किस परकार से फाइल बनाने क्या क्या चीज होंगे किस परकार से क्लास होंगे उसके बारे पूरा का पूरा हमें यहां पर डिटेल जो है आपको बता चुके हैं यदि फिर भी किसी भी परकार का समय तो हमें कमेंट बॉक्स पर जरूर बताईएगा इसके साथ इसाथ अब आगर वीडियो पर नए होगे यानि चैनल पर नए होगे तो सब्सक्राइब बटम को जरूर दबा दे किसी भी परकार के समय से हैं तो कमेंट लिखे वीडियो कैसा लागा हमें जरूर लिख कर बताए वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत देनवा फिर मिलते कोई एक नए वीडियो के साथ थैंक्स पर वाचिंग